हमें एक नई कहानी लेकर आई हूँ, काच और हीरा चलो तो हम सुनते हैं एक राजा की कहानी है, एक राजा था, एक राजा का दर्वार लगा हुआ था, क्योंकि सर्दी का दिन था इसले राजा का दर्वा खुले में बेटा था, पूरी आमसबा सुबा की धुप में बेटे थी, महराज ने सियासन के सामने एक टेबल जैसी कोई किमती चीज रखती, पंडिक लोग दिवान आदी सभी दर्वार में बेटे थे, राजा के परिवर के सदक्षे भी बेटे थे, उसी समय एक व्यक्ति आया और प्रवेश मांगा प्रवेश मिल गया तो उसने कहा मेरे पास दो वस्तु है, हर राजा के राजा के पास जाता हूँ और अपनी बात रखता हूँ, कोई फरक नहीं पाता हूँ, सब हार जाते हैं और मैं विजेता बनकर घूम रहा हूँ, अब अपके नगर में आया हूँ, राजा ने बुलाया और कहा क्या बात है, उसने दोनों वस्तु है टेबल पर रख दी, बिल्कुल समानाकार, समान रूप, समान प्रकार, सब कुस नक सिक समान, राजा ने कहा, ये दोनों वस्तु है एक है, तो उस व्यक्ति ने कहा, हाँ दिख परक कर बते की हीरा है या काच अगर परक खरी निकली तो मैं हार जाऊंगा और यह कीमती हीरा मैं आपके राज की तिज़ोर में जमा कर दूँगा यदि कोई पैचन पाया तो इस हीरा को जो कीमत है उतकी धनराशी आपको मुझे देने हुगी इसी पेकार कई राजों में जित्ता आया हूँ राज दे का हां मैं तो नहीं परक सकूँगा दिवान बोले हम भी हिमत नहीं कर सकते क्यों कोई देनों बिलकुर समाने सब हारे कोई कीमत नहीं जूटा पाया हानने पर पैसे देने पड़ेंगे इसका कोई समान नहीं क्योंकि राजा के पास बहुत धन है राजा की प्रतिक्षा गिर जाएंगी इसको सबका भहिता कोई व्यक्ति पहचा नहीं बैया आखिरकर पिछे थोड़ी हलचर हुई एक अंधा आत्मी हाग में लाठी लेकर उटा उसने कहा मुझे महाराज के पास ले चलो मैंने सब बाते सुनी और यह अब सुना कि कोई परक ने सकता एक अउसर मुझे भी दे दो एक आदमे के सारे वो राजा के पास पहुचा उसने राजा से प्रार्थना की कि मैं जल्म से अंदा हूँ फिर भी मुझे एक अउसर दिया जाए जिसमें मैं एक बार अपनी बुद्धी को पर्खू और तो हो सकता है कि सपल भी हो जाओ यदि सपल न भी हुआ वैसे भी आप तो हारे ही है राजों को लगा कि इसे अउसर देने से क्या हरज है राजने का ठीक है तो उस अंदे आदमी को दोने चीजे चुआ दी गई और पूछा गया इसमें से कौन सा हिरा है और कौन सा काच है पर्खना, कथा करती है कि इस आदमी ने एक मिनिट में कह दी का ये हीरा है और ये काच है, जो आदमी इतने राजों को जित कर आया था, वो नतमस्तक हो गया और बोला सही है, आपने पहचान लिया धन्य हो आप, अपने वचन के मुताबिक वो हीरा में आप खुश हो गये और आदमी आया था, जो आदमी आया था ना वो भी भहुत खुश हुआ, कि कम से कम कोई तो मिला पलकने वाला, वो राजा और अन्य सभी लोगों ने उस अंधे व्यक्ति के एक जिन्या सा जता है, कि तुमने केसे पैचना कि ये हीरा है और ये काच है, उस अ बहुत मोटिवेशन स्टोरी है, किसे एक अंधे आदमी ने काच और हीरेमिक परखी, कि कभी भी हीरा थंडा होता है, और जो काच होती है वो धूप में गरम हो जाती है, जो थंडा रहा वो काच हीरा है, इस तरह वो अंधे आदमी ने हीरा पैचान दिया बहुत अच्छी मोटिवेशन स्टोरी थी, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी लेकत, स्री स्वामी समारता, स्री कृष्णा